PM Samman Nidhi Yojana eKYC invalid OTP, record not found, OTP नहीं आ रही, इन सारी कमेंट से दोस्तों बहुत ज़्यादा परेशान हो चुका हूं और यही कमेंट बहुत ही ज़्यादा देखने को मिल रही है मेरे वीडियोस पर। बहुत लोगों ने पूछा कि इसकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या है, कब आएगा इसकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन। तो दोस्तों आज की इस video में आपको मैं क्लियरली बता देता हूं और साथ ही में अभी रिसेंटली में मैंने विभाग से बात भी की है इस कमेंट्स को लेकर, इन सारी जो भी कमेंट्स आ रही है उन कमेंट्स को लेकर कि ये record not found, invalid OTP, OTP नहीं आती, ये क्यों हो रहा है, किस वजह से हो रहा है, सारी जानकारी आज की इस video में आपको देने वाला हूं। और साथ ही में कुछ बोनस जानकारी भी आपको मैं दूंगा कि इसकी दसवीं किस्त कब मिलेगी, किन किन किसानों को मिलेगी, मिलेगी या नहीं मिलेगी। सबसे पहले यहाँ पर मैं record not found, invalid OTP, OTP नहीं आ रही, इन सारी चीज़ों के बारे में आपको बता देता हूँ कि ये इश्यूज क्यों आ रहे हैं। तो चलिए फिर video शुरू करते हैं। दोस्तों पहली चीज़ तो आपको मैं यहाँ पर बता दूँ, 2018 के अंदर जो किसान लोग पीएम सम्मान निधि योजना के तहत अपना रजिस्ट्रेशन करवाए थे वो मोबाइल नंबर आपको सबसे पहले याद करना है या फिर वो मोबाइल नंबर आपको कहीं से लेना है। इसी के साथ में जब आप ई KYC करवाने जा रहे हो तो वहाँ पर जब आधार नंबर आप फिल करते हो, आप चेक करिए उस आधार कार्ड में आपका कौन सा मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है। सबसे बड़ी बात, आपने पीएम सम्मान निधि योजना में जब रजिस्ट्रेशन किया था वो मोबाइल नंबर और जो आपके आधार में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो मोबाइल नंबर सेम होना चाहिए, तभी यहाँ पर ज़्यादातर केसेज में ओटीपी आ रही है, अन्यथा ओटीपी नहीं आ रही है। कई लोगों के PM kisan में अलग मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है और आधार कार्ड में अलग मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है। ज़्यादातर उन्हीं लोगों की ये प्रॉब्लम्स आ रही है invalid OTP की या फिर ओटीपी नहीं आ रही है। मैंने बहुत सर्च किया है इन चीज़ों के ऊपर और जिन लोगों के PM kisan में एक मोबाइल नंबर है और आधार में भी रजिस्टर्ड एक ही मोबाइल नंबर है, उनको रिसेंटली में ओटीपी आ रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है, उनकी एक KYC हो भी रही है। तो आपको क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले अब मैं आपको इसका सॉल्यूशन बता देता हूं कि आपको क्या करना है। आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको अपने PM kisan में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है वो चेक करना है कि आपके PM kisan में कौन से मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है। मोबाइल नंबर चेक करने के लिए आपको क्या करना है, पीएम सम्मान निधि योजना की ऑफिशियल साइट पे आपको विजिट करना है और वहां पर ekyc वाले एक बटन पे जाकर आपको नीचे बेनिफिशियरी का स्टेटस नज़र आ जाएगा, वहां पर आपको क्लिक करना है। आप जैसे ही वहां पर क्लिक करोगे तो आपसे आपके आधार नंबर मांगे जाएंगे, आपका जो खाता नंबर है वो मांगा जाएगा या फिर आपका मोबाइल नंबर मांगा जाएगा। सिंपली आपको वहां पर अपने आधार नंबर फिल करके सर्च पे क्लिक करना है। आप जैसे ही सर्च पे क्लिक करोगे तो बेनिफिशियरी का जो स्टेटस है वो फॉर्म के रूप में खुलकर आ जाएगा और आपको उस फॉर्म में देखना है कि आपके pm kisan में कौन से नंबर दिए हुए हैं, कौन से नंबर रजिस्टर्ड किए हुए हैं। अगर वहां पर आपको आधार में रजिस्टर्ड सेम नंबर मिल जाते हैं तो आपकी ekyc हो जाएगी। अगर आपके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है वो मोबाइल नंबर अगर pm kisan के उस फॉर्म में आपको नहीं मिलते हैं तो आपकी ekyc नहीं होगी। अब आपको इसका सॉल्यूशन क्या करना है, आपको आधार सेंटर पर जाकर जो pm kisan में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो मोबाइल नंबर आधार में अपडेट करवा लेना है। दो या तीन दिन में आधार नंबर अपडेट हो जाते हैं, डोंट वरी, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। आप देख लेंगे कि pm kisan में कौन से नंबर आपके दिए हुए हैं, वही नंबर आधार सेंटर पे जाना है और आ-, और आपके आधार में अपडेट करवा लेना है, फिर आप इजीली KYC कर पाओगे। अगर आप ऐसा नहीं कर पाते हैं तो आपको क्या करना है, आपको अपनी नज़दीकी सीएससी कॉमन सर्विस सेंटर पे जाना है और वहाँ से आपको अपने अंगूठे की सहायता से ekyc करवा लेनी है। मैं आपको बता दूं, अभी यहाँ पर अंगूठे से ekyc नहीं हो पा रही है, क्योंकि यहाँ पर अंगूठे से ekyc की जो सर्विस है वो प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं कर रही है। तो आपको भाग दौड़ नहीं करनी है, घबराना नहीं है, ekyc सबकी होगी। आपको एक जनवरी के बाद में कॉमन सर्विस सेंटर पे जाना है और अंगूठे की सहायता से ekyc करवा लेना है। आपको ना ही कोई नंबर अपडेट करवाने पड़ेंगे, ना ही आपको कोई नंबर चेंज करने पड़ेंगे, कोई ना ही कोई आपको ओटीपी आएगी, कोई इश्यू नहीं रहेगा। आप एक तारीख के बाद में अंगूठे से ekyc करवा सकते हैं। और आपकी जो दसवीं किस्त है वो भी आपको एक ही जनवरी को मिलने वाली है। इसके ऊपर मैंने एक डेडिकेट वीडियो बना के रखा हुआ है, ऊपर आई बटन में लिंक डाल दूंगा या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। एक जनवरी को आपको दसवीं किस्त भी मिलने वाली है। और यहाँ पर जो किसानों की ekyc नहीं हो पा रही है, क्या उनको भी ekyc मिलेगी, ये भी इन्फॉर्मेशन मैंने उसी वीडियो में कंप्लीट दे दी है, तो वो वीडियो जाके एक बार पूरा वॉच कर ले। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही था। आपका कोई कंफ्यूज रह जाता है, आपका कोई सवाल जवाब रह जाता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के मुझसे पूछ सकते हैं, मैं सभी का आंसर देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। तो मिलते हैं दोस्तों ऐसे किसी नई वीडियो में। अभी के लिए जय हिंद, जय भारत।